Hello guys welcome to Charapona Charapona में आप सबका फिर से एक बार स्वागत है। तो आज की वीडियो की जो थंबनेल है वो देख के कम से कम आपके पास एक अंदाजा हो गया है कि आज की इस वीडियो में मैं कौन से टॉपिक को लेके बात करने जा रहा हूं। जी हाँ, Sushant Singh Rajput की सीडीआर को लेके मैं बात करूंगा, यानी कॉल डिटेल रिकॉर्ड। दोस्तों recently citizen court of India के तरफ से Sushant Singh Rajput और दिशा सालियान की केस को लेके बहुत सारे मूवमेंट आप लोग देख पा रहे हैं, जिसका हर एक पल का मैं खबर, हर एक चीज, हर एक डिटेल आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रहा हूं। पर Sushant Singh Rajput की केस सॉल्व करने के लिए जो जो एविडेंस वगैरह हम लोगों के सामने रखा जा रहा है, क्या यही फाइनल एविडेंस है? क्या इसके बाहर भी कोई एविडेंस हो सकता है? Sushant Singh Rajput की केस में 10, 12, 13, 14 तारीख का जो जो भी कॉल रिकॉर्ड हम लोगों के सामने आया, क्या वो ही फाइनल एविडेंस है? क्या इसके बाद और कोई एक एविडेंस हो सकता है जिस एविडेंस के बलबूते पर Sushant Singh Rajput की केस का सब कुछ देखा जा सकता है? जी हां, मैं एक ऐसी एविडेंस की बात कर रहा हूं जो एविडेंस हाथ पे लगने के बाद ही Sushant Singh Rajput की केस को सॉल्व किया जा सकता है बहुत आसान तरीके से। और सिर्फ Sushant Singh Rajput की केस को नहीं, सुशांत और दिशा सालियान दोनों की केस को ही। वो क्या चीज है? वो है सीडीआर, यानी Sushant Singh Rajput का सीडीआर, जो कि 6 जून और 7 जून, या फिर आप ऐड कर सकते हैं 8 जून को भी, यानी 6, 7 और 8 जून की Sushant Singh Rajput की कॉल डिटेल रिकॉर्ड अगर निकाला जाए तो Sushant Singh Rajput की केस को सॉल्व करने के लिए जरा से भी टाइम नहीं लगेगा। क्योंकि ऐसे ही हम सब किसी के अंदर एक क्यूरियोसिटी है कि क्या Sushant Singh Rajput दिशा सालियान के साथ बात किया था, क्या दिशा सालियान Sushant Singh Rajput को कॉल की थी? तो ऐसे बहुत सारे क्यूरियोसिटी हम लोगों के मन के अंदर पैदा हो चुका है और तमाम क्यूरियोसिटी की आंसर दे सकते हैं वो तीन दिनों की सीडीआर, जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आज के दिन में। और ये बात तो जायज है कि अगर Sushant Singh Rajput की 12, 13, 14 तारीख की अगर सीडीआर निकाला जा सकते हैं तो फिर डेफिनेटली बात है कि 6, 7, 8 तारीख का सीडीआर भी निकल दिया गया है, यानी ये सीडीआर भी है किसी ना किसी के पास। पर क्या अल्टीमेटली आपको या फिर किसी को भी ये जानकारी है कि Sushant Singh Rajput और दिशा सालियान की उस दिनों की सीडीआर के अंदर क्या-क्या बातें हुआ था, किससे किससे बातें हुआ था, कितने कॉल आया था, दिशा सुशांत को या फिर सुशांत दिशा को कितना बार कॉल किया था, क्या हुआ था वो दिन में, क्या किसी को पता है? पता नहीं है किसी को, पर वो सीडीआर हम लोगों के सामने आना चाहिए और तभी जाके सब कुछ पानी के तरह क्लियर होगा। क्योंकि दिशा की केस के बाद अगर दिशा ने Sushant Singh Rajput को फोन करते हैं, अगर Sushant Singh Rajput को उस दिन से धमकाया जाते हैं, तो फिर डेफिनेटली उसका जीता जाता प्रमाण Sushant Singh Rajput की कॉल रिकॉर्ड ही दे सकता है। और जैसे कि मैंने अभी-अभी कहा कि ऐसा कोई नहीं कह सकता कि नहीं वो सीडीआर मिल नहीं रहा है, क्योंकि Sushant Singh Rajput की कॉल रिकॉर्ड में अगर 12, 13, 14 तारीख की अगर सीडीआर हम लोगों के सामने आ सकते हैं अगर इतना आ सकते हैं तो फिर उतना भी आ जाएगा, या फिर आप कह सकते हैं कि आ भी चुका है। हालांकि उसके अंदर कुछ ऐसा सच्चाई है जो सच्चाई को बाहर नहीं रखा गया है। नहीं तो Sushant Singh Rajput की केस और दिशा सालियन की केस में बहुत सारे चीजें हम लोगों के सामने आ जा सकते थे। मैं तो कहूंगा कि इस केस में छह, सात और आठ तारीख की जो सीडीआर है वो जानबूझ के हम लोगों के सामने नहीं रखा गया था, ताकि बहुत सारे लोगों का नाम इकट्ठा हो जाएगा उस सीडीआर के दौरान। यानी कुछ ऐसा नाम है जो कि हम लोग जान जाते और जो नाम को शायद बाहर निकालना कोई नहीं चाहते, क्योंकि वो डेफिनेटली कोई वीवीआईपी लेवल की नाम होगा। क्योंकि जैसे ही आपको पता चलेगा कि आठ तारीख को या फिर सात तारीख को या फिर छह तारीख को Sushant Singh Rajput को किसी ये बंदे ने कॉल किया है, तो आप उसको अरेस्ट करने की मांग उठाएंगे, उसके खिलाफ लड़ लेंगे। तो जो कि शायद पैसों की लालच देकर हो या फिर कुछ भी कारण की वजह से हो, इस चीज को दबाने के लिए वो कॉल रिकॉर्ड्स को हम लोगों के सामने नहीं लाया जा रहा है आज के दिन में भी। यानी कॉल रिकॉर्ड तो निकल गया है, जिसके हाथ में होना चाहिए उसके हाथ में है, पर हम लोगों के सामने नहीं है। और आज के दिन में अगर सिटीजन कोर्ट ऑफ इंडिया की तरफ से जस्टिस की शपथ लेके अगर मैदान पे उतर चुके हैं, तो सबसे मेन इंपॉर्टेंट जो चीज मैंने बताया कि छह, सात और आठ तारीख को Sushant Singh Rajput की सीडीआर को बस निकल लीजिए और कोई भी चीज की जरूरत नहीं पड़ेगा। ऐसे ही Sushant Singh Rajput की केस का हर एक चप्पा चप्पा समझ में आ जाएगा कि इस केस का शुरुआत कहां से हुआ था। और कहते हैं ना कि अगर कान खींचो तो ही सर आ जाएगा, तो बात कुछ ऐसा ही है कि जैसे ही छह, सात और आठ तारीख की सीडीआर हम लोगों के हाथ में आ जाएंगे या फिर पब्लिकली कर दिया जाएगा, तो सब कुछ सामने आ जाएगा कि अल्टीमेटली किसने दिशा को मारा, क्यों सुशांत को मारा, किसने सुशांत को कॉल किया, कौन धमकाया, सुशांत दिशा सालियन की केस के बाद उनका एक्टिविटी क्या था, सब कुछ क्लियरली समझ में आ जाएगा सब किसी के पास। और साथ ही साथ ये भी जान पाएंगे कि दिशा सालियन की मौत के बाद रिया चक्रवर्ती के साथ Sushant Singh Rajput का क्या बातचीत हुआ था, और उसी के साथ साथ रिया चक्रवर्ती के साथ Sushant Singh Rajput की छह तारीख को क्या बातचीत हुआ था, सब कुछ है उस सीडीआर के अंदर, बस उसको निकलने की जरूरत है। मतलब निकल तो गए हैं, पब्लिकली करने की जरूरत है। और ये अगर हो जाए तो Sushant Singh Rajput की केस में किसी को कुछ कहने की जरूरत नहीं, आपको वैसे ही समझ में आ जाएगा कि अल्टीमेटली केस क्या था। तो बस दोस्तों, अगर आप भी मेरे तरह ये चीज को मानते हैं कि हाँ Charapona जरूर आपने जो कहा है कि छह, सात और आठ तारीख की Sushant Singh Rajput की कॉल डिटेल रिकॉर्ड हम लोगों के सामने आना चाहिए या फिर सिटीजन कोर्ट ऑफ इंडिया के हाथ में लगना चाहिए, इस चीज को अगर आप भी सपोर्ट करते हैं तो डेफिनेटली कमेंट सेक्शन पे कमेंट जरूर करिए। तो मिलेंगे मेरे नेक्स्ट किसी वीडियो पे, टिल then सब कोई खुश रहिएगा, बढ़िया रहिएगा, टाटा।